BGMI का नया अपडेट 3.4 इस बार लेकर आया है नया हैलोईन मोड तो हर बार जैसे जॉम्बीज दिखते हैं इस बार एक नई कहानी कह रहा है ये मोड वुल्फ्स हैं वेंपायर्स हैं उनके बीच एक लेजिंडरी बैटल सो मेरे भाई रेडी हो जाओ क्योंगे आज के इस वीडियो में हम सारे नए फीचर्स तो देखनी जारें पर उसके साथ इस मोड की नई स्टोरी लाइन को एक्स्प्लोर करने वाले हैं क्या चीज़ें क्यूं हैं किस तरह से हैं ये सब चेक आउट करेंगे तो क्या हाल है कैसे हो आप नया एटलांटिस शहर जो अभी मोड के अंदर चल रहा है ओशेन ओडेसी ये तो 10-12000 साल पहले बेजड है लेकिन जो अब ये नया मोड आ रहा ही तो 300 साल पुरा नहीं है क्योंकि इसमें घोडे है, जादूई इंजेक्शन है, भागने वाली पेटियां है, घूमने वाले डंडे है, भीडियो के गाउं है, चमकादडों के महल है पर उसी के साथ होवर क्राफ्ट भी है, डू़ल MP7 पिस्टल भी है क्योंकि है तो ये गेम फिक्शन ही न, रियालिटी थोड़ी है, तो आओ एक के बाद एक साथी चीज़े देखते हैं, लेट्स को ये नया मोड है, ब्लड मून अवेकनिंग, यही नाम है इसका, और क्योंकि ये नया हैलोईन मोड है, तो चमकादडों वाला नया फ्लाइट पाद एनिमेशन कुछ ऐसा दिखता है, चमकादड प्लेन के ओपर उड़ती आती हैं और उसके बाद गाय हो जाती है और अब डिसकस करने जा रहे है, दे लेजेंडरी बैटल जो इस मोड में आ गई है, एक वुल्फ है और दूसरा वेंपायर है, तो वुल्फ वारियर और वेंपायर एक फींड, यह दो कैरेक्टर्स है इसमें, सो ब्लड मून अवेकनिंग मोड की इस लेजेंडरी बैटल का यह दूसरे ग्रूप वालों को पहले ग्रूप वाले की चेस्ट या किसी और ग्रूप की चेस्ट नहीं दिखेगी, तो उन्हें जाके उसे अक्टिवेट करना है, जिससे एक कूल डाउन शुरू हो जाएगा, और हर ग्रूप को दिखने लगेगा, उनका काउंट डाउन के कितनी देर में यह चेस्ट अक्टिवेट हो जाएगी और यह जेम्स देती है, तो उन जेम्स से शॉप से शॉपिंग की जा सकती है, तो वो जेम्स दिखेंगे हमें किस तरह के होते हैं और शॉप से क्या-क्या पर्चेस कर सकते हैं, जेम्स से ये भी चेकाउट करने जा रह तो हमारे स्कॉर्ड को इसे डिफेंड करना है ताकि हमारा स्कॉर्ड ही ये जेम ले पाए हासे क्योंकि ये देखो अगर ये वाली स्पेशल चीजे चाहिए तो ये इन जेम से ही खरीच सकते हैं हम ये पैसे से नहीं मिल रहीं यहाँ पर री स्पॉन कार्ड है एक एक्स्रा लाइफ है एनहेंस्मेंट पोशिंस एड हो जाएंगे यहाँ पर और भी स्पेशल आइटम शॉप के अंदर एड होने वाले हैं इसके लिए अब वीडियो में आगे पढ़ने से पहले एक इस्टर एक चेक आउट करते हैं पोशिंकी के बीच यहाँ खंबे पे एक डग बैटी है साइटक जैसा कोई यहाँ पर पराणी दिख रहा है मुझे यह इसने हलमेट भी पहना हुआ यह गेम के दूसरे वर्जिन में दिख चुकी है पहले हमें इस बार क्या दिख रही है तो आपके हिसाब से यह क्या है मुझे कॉमेंट्स में बताओ ओके तो न्यू मैप एरिया अज़ में सबसे जबर्दस एरिया जो इस नए मोड में देख रहा है यह है कैसल क्रिमसन कीप नाम है इस नए मैप एरिया का लेकिन ब्लड मून अवेकनिंग मोड में यहां आने के लिए हर बार गलाइड करके आने या गाडियों से पहुँचने की जरुत नहीं पढ़ने वाली यहां पर स्पेशल चाबी मिलेगी हमें पूरे मोड के अंदर कहीं पर भी और उन सीक्रेट क्रिमसन कीज से यहां पर सीक्रेट पोर्टल खुल जाते हैं उन पोर्टल से हम जादू से यहां आ सकते हैं गायवोकर पहुच जाएंगे पर अगर सबसे पहले उस रेड क्रिमसन क्रेट तक पहुचना है जिसके अंदर बहुत ज़ादा जबर्दस लूट मिलती है तो यहाँ पर एक वुडन लिफ्ट है जो सीधा उस कमरे के अंदर ही ड्रॉप करती है यहाँ बैलकरी में आना है और सामने वो अला कमरा है जहाँ पर वो ट्रेजर चेस्ट है और जैसी यह अनलॉक होगी यहाँ पर एक ऐसा स्पेशल आइटम मिलेगा जो पूरे मैच में बस यहीं मिलता है और वीडियो की स्टार्टिंग में जिस लेजेंडरी बैटल की बात हम कर रहे थे यह क्रेट भी उससे जुड़ी हुई है क्योंकि यहाँ पर एक ऐसा स्पेशल आइटम मिलेगा जिससे वैंपायर थ्रोन को इस कैसल के अंदर अक्टिवेट कर दिया जाएगा बैटने के बाद लेकिन पावर अभी नहीं दिखा नहीं दिखारे गैम séries मिल भी नहीं दिखा लगी तो पावर क्या होगी आपको क्या लगता आ क्या पता चल गया तो बताना मुझे कॉमेंट सिक्षन के अंदर तो पावर बहुत ही खूफिया रहने वाली है बहुत ही जबरदस पावर रहेगी पर क्या है ये नहीं पता क्योंकि भाई इस पहले अपडेट में गेम वालों ने पावर तो दिखाई नहीं ये सारी टॉर्स दिखनी है मुझे जहां तक मेरा अंदाजा है जैसी वो सेप्टर घुसेगा पूरे महल की बत्तियां जल जाएंगी कुछ तो ऐसा होने वाला है और यहां पर पावर क्या है यहां पर ancient legend मतलब पुरानी कहानिया दिखाई रेती है जिन में गेम वाले ही बताना चाहरे कि वैंपायर्स ने पहले इनसानों को परिशान किया तो इनसानों के साथ injustice हुई उसके बाद इनसानों ने भेडियों के साथ बुस के साथ अलाइन्स बना ली मिल गए दोनों एक जूसरे से और उसके बाद struggle की और revenge लिया blood और bones का जो किए vampires को मारने के बाद लिया गया जिससे हमें ये बता चलता है कि legendary battle blood और bones से related है और उससे related यहाँ पर puzzles हो सकती हैं जिने solve कर सकते हैं हम और solve करने के बाद loot ले सकते हैं या फिर कुछ और clues ढूल सकते हैं यहाँ पर blood moon भी दिखने वाला है दिन और रात भी होते हैं अलग-अलग वैसे यहाँ पर एक spirit tree भी है अवतार movie में जो spirit tree दिखाया गया है उससे मिलता जूलता यहाँ पर एक spirit tree दिख रहा है जो यहाँ पर puzzle solve करने के बाद loot भी देता है इसे ancestral treasure कह रहे हैं यह जिसके अलावा wolf settlement में नई ची wolf statue को जो spirit tree के नीचे रखा है उसे activate करने के लिए यहाँ पर lost wolf spirits को lost wolf souls को रास्ता दिखाना है जो in the end फिर finally यहाँ पर spirit tree पर पहुँच जाती है और कुछ इस तरह से glow effect दिखता है उसका जिस animation के बाद मिलती है यहाँ पर super loot और इस super loot के अंदर self revive kit game के अंदर दिख रही है त तो इसका मतलब self revive kit अब super rare हो गई है अब सिर्फ बहुत मुश्किल से एक या दो self revive kit ही मिलेंगी पूरे match में जैसे पहले मिलती थी अब नहीं होगा तो यह है नए blood moon awakening mode का नया mini game treasure spectre और इस mini game को खेलने के लिए statue के पास आना है और इसे इस तरह से activate कर देना है इसके activate करते ह कुछ crates की location दिख जाएगी जो के आसपास चुपी है उनके पास जाना है और एक के बाद एक इन crates को open करना शुरू कर देना है लेकिन इस treasure spectre mini game का secret यह है कि यहां से हमें companion जाजी दिखने वाली crate भी मिलेगी और इस crate के पीछे भागना है और इस crate को destroy करना है गोलियों से भ पायव हो जाएगी और कुछ भीरी मिलेगा तो गेम में जहां भी हजीब सा दिखने वाला प्राणी मिले इसे shoot करो और इससे level 3 loot उठालो फिर next interesting feature है नया crimson horse यह साधारन सा दिखने वाला गोडा नहीं है जो लाल सा गोडा है जो बीच-बीच में से लाल है यह थोड़ा सा magical भी है अब magical इसलिए है यह दो बार jump मार सकता है तो गोड़े तो गेम के दूसरे version में भी पहले आ चुके हैं पर यहाँ पर जो गोड़ा आया है इसकी अलगी शक्तिया है वाई इसकी अलगी फावर है तो जो आगे भाग रहा है गोड़ा वो तो normal वाला गोड़ा है जो के स सारी वही चीजे करता है जो गेम के दूसरे version में पहले आये घोड़े कर चुके हैं बहुत पहले इसके उपर वीडियो बना चुके देख भी चुके हैं तो आपको पता ही होगा अगर आप मेरी वीडियो देखते रहते हो तो लेकिन यह crimson horse लाल वाला गोड़ा हवा में भी जम कर जाता है मतलब पहला जम और दूसरा जम एयर में कर देगा तो यह update में दिख जायागा हमें पहले update में यह feature नहीं डाला भी गेम वालों ने next update से आ रहा है यह वाला फीचर तो तब check out करेंगे कैसे हवा में जम कर जाता है और दूसरे version में जैसे normal horse पानी में तेरता थ यह वाला भी पानी के इंदर तैर सकता है इन गोडों के उपर से हर gun shoot कर पा रही है और इनका kill effect कुछ इस तरह का है इस तरह से damage लेकर यह गोड़ा गायव हो जाता है फिर आगे हैं दो नई सिरिंज यह है blood oath extract इसको लगाते ही vampire बन जाते हैं तो vampire बनने के बाद vampire की शक्तिय आ जाती है players में और timer चल जाता है जिस timer के end होती है फिर से वापस convert हो जाते हैं और vampire के attack में सबसे खतरनाक तो है यह वाला गोल गोल गूमता हो नीचे आगे पड़ता है player तो यहां तो normal player में बदल जाते हैं लेकिन enemies को अच्छा खासा damage पड़ता है फिर next attack is speed attack तो wings से भी damage कर सकते है players को कुछ इस तरह से speed पगड़ता है बंदा tap करते ही और सामने खड़े बंदे नौक हो जाते हैं और तो और vampire energy bombs भी fire कर सकता है जिन में crimson gas होती है और जैसी वो explode होते है players को damage पहुचता है और इस gas के अंदर कोई भी heal नहीं कर सकता मतलब कोई भी bandage medicate वगेरा नहीं damage health फिर से वापस आ जाती है तो ये feature भी add कर रहें नहीं update में फिर बेडिया बनने के लिए wolf self syringe को लगाना है और सबसे पहला bite attack मिलता है इससे wolf bite करता है दूसरा claw attack मिलता है इससे wolf अपने पंजे मारता है और किसी को भी damage कर सकता है तो इन पंजों से बचके रहना तीसरा wolf कि किसी भी दिवार को चड़ सकता है तो किसी भी building की छथ पे wolf दिवार चड़के पहुँच सकता है तो अगर उचाई पर जाना चाते हो तो भीडिया बन जा और फिर कहीं भी चड़ सकते हो castle की चछथ तक wolf बहुत आसानी से चड़के पहुँच जाता है पर wolf की सबसे जबरद जाऊ और एनिमीज को फिनिश करो या फिर लुल्फ बन जाऊ और अपने एनिमीज को फिनिश करो अलग तरह के मैसिज मिलते हैं प्लेयर्ज को अब नेक्स धिक और कमाल का फीचर इन कौफिनस में छुप सकते हैं 말яти इन फ्लेयर्स को कुछ इससरा से डोल भी सकते हैं इसलिए अगर स्कॉर्ड से आमना सामना हो जाया तो कुछ देर के लिए अंदर जाकर छुप सकते हैं और अपने टीमेट्स के आने का वेट कर सकते हैं निउ कार 98 के किल काउंटर तो पहले M4, M16 और AKM में आया लास्ट अपडेट में सकारल में आया और इस निउ अपडेट से कार 98 का किल काउंटर एड़ हो गया कपडों के साथ साथ अब अंदर कार्मेंट्स का कलर भी बदल सकते हैं यहां पे बलाक, वाइट और ग्रेट तीन कलर्स अड़ कर दिये हैं बलके फीमेल्स में तो टॉप बॉटम दोनों के अलग-अलग कलर भी सलेट कर सकते हैं तो यहां पे भी तीनों अपशन दे दिये निउ फ्रेंड लिस सर्च अपशन अड़ कर दिया है बहुत सारे फ्रेंड्स हो तो यहां से सर्च भी कर सकते हैं निउ अपडेट में नया होवर क्राफ्ट दिख रहा है कैसा वेहिकल जो पानी और जमीन दोनों पे चल सकता है किस मोड और मैप में अड़ होगा यह नेक्स्ट अपडेट में कंफर्न कर रहे हैं गेम वाले नई पिस्टल गेम के इंदर आचुकी है डूल एंपी सेवन तो यह पिस्टल दोनों हाथों में पकड़ी जाती है क्योंकि दो पिस्टल है और कुछ इस तरह से इसे फायर कर सकते हैं अभी तो 40 है वो दिख रहा है इसमें और इसकी कोई भी अटाच्मेंट अभी नहीं दिख रही है गेम में पर यह अपनी तरह का एक नहया यूनीक आइटम है क्योंकि अभी तक कोई भी डूल वेपन गेम के अंदर नहीं था पहली बार एक डूल पिस्टल आ रही है यहाँ पर सोच तो रहे थे पहले के समजी अड़ कर सकते हैं गेम वाले लेकिन यहाँ पर समजी की जगा डूल पिस्टल दिख रही है फिर यह रहा नया A9 रॉयल पास का आउटफिट कुछ नहीं लॉबीज, टियर रिवर्ड यही सारे आइटम्स गेम के अंदर अभी आड हो है तो ठीक है फिर मिलते हैं एंगले वीडियो में लव यू आल